वही चतिस गड़ के मुख्यमंतरी विश्णुदेव साय सावन के आखरी सोमवार को उजयन के महा कालेश्वर मंदिर पहुँचे जा उन्होंने पूजा अर्चना किया इस वरान सभी को रक्षाबंदन की बधाई देते हुए कहा कि आज सावन महीने का आखरी सोमवार है और आज रक्षाबंदन भी है तो आज हमने यहां पूजा की है और प्रार्थना किया कि 36 गड़ में खुशहाली सुख सम्रिदी हो वहां रहने वाले लोगों का जीवन सुख में हो साथी सभी विकास के धारा से जुड़े और मुझे सीम का जो दाई तो मिला है उसे निभाने म में शक्ती भगवान भोले नात प्रदान करें साथी उन्होंने मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्तर मोहन यादो से मुलाकात की 36 गड़ के मुख्यमंत्री विश्णुदेव साई के महाकाल मंदीर में दर्शन करने पर मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन याद और आज सावन महिना का आखरी दिन है पूर्णिमा भी है रक्षा बंधन भी है आखरी सोमवार भी है और इसे पावन उसर में हम सब परिवार 36 गड़ सिहाँ पर आए हैं बाबा महाकाल के सरण में और उनका दर्शन किये हैं विधिवत पूजा अर्चना किये हैं और उनसे प्राथना किये हैं कि हमारे 36 गड़ में खुष्थाली हो 36 गड़ में सुक समरिदी हो वहां के रहने वालों का सब का जीवन मंगलमई हो सुक में हो वहां पर आपस में भैचारा हो सभी लोग विकास की मुखधारा से जुड़ें और आज उनका ही आशिरवाद है कि इतना बड़ा गुरुतर दाइत मुख्यमंत्री का मिला है उसको निभाने की सकती भी उपरदान करें ऐसा उनसे परातना किये हैं और आज रक्षाबंधन का भी तेवार है और सयोग से आज महाकाल की धर्ती में हैं मतप्रदेश में हैं तो समस्त मतप्रदेश वासियों को और सतिरगड़ वासियों को भी रक्षाबंधन की बहुत ब बाबा महाकाल का वेभू बड़े हर समारी में हमारे लग लग अतिती आए उस करम में आज 36 गड़ के मानी मुख्यमंतरी हमारे बीच बाबा के हाजरी लगाने आए मैं उनका बंदन करता अभिनदन करता हूं और मजबदेश और 36 गड़ का तो वैसे ही हमारा पेतरक संबन्द हमारा पुराना मजबदेश का ही एक तरह से हिस्सा था और आजिजवज संस्कृति के नाते से जो हमने प्रयोग किया है कि हमारे बाबा महाकाल के सभी जिलों से खास करके ट्राइबल की जिलों से भाई बंदू आए उस करम में अलग-अलग जिलों की मंडलियां भी आ रही है आए तो मुख्यमंत्री आ गए तो और आनंद आया इसे आनंद में हम सब सहबागी है बाबा की करपा सब्पे बनी रहे और बाबा का वेवाशी बढ़ता रहे जैई सरी महता है